Hello friends, welcome to my channel. तो चलिए आज देखते हैं Geography के पाँचवें दिन का क्वेश्चन। तो जो हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन जो है मिलता रहे। ठीक है, तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? उत्तरी सह्याद्री का दूसरा सर्वोच्च शिखर पुष्पगिरी है। दूसरा है पुष्पगिरी के समीप से ही कावेरी नदी निकलती है। तीसरा है डोडाबेटा दक्षिण भारत की दूसरी सर्वोच्च चोटी है। और चौथा है नीलगिरी पर्वत श्रेणी कर्नाटक, केरल एवं तमिलनाडु राज्यों के मिलन बिंदु पर स्थित है। तो ध्यान देना है कि दक्षिणी सह्याद्री का दूसरा सर्वोच्च शिखर जो है पुष्पगिरी है। पहला कथन गलत है। ठीक है, तो बाकी यहाँ पे 2, 3, 4 सही है, ऑप्शन सी आंसर होना चाहिए। ठीक है, दक्षिणी सह्याद्री का दूसरा सर्वोच्च शिखर पुष्पगिरी है। पुष्पगिरी के समीप से ही कावेरी नदी निकलती है। डोडाबेटा दक्षिण भारत की दूसरी सर्वोच्च चोटी है। चौथा है नीलगिरी पर्वत श्रेणी कर्नाटक, केरल एवं तमिलनाडु राज्यों के मिलन बिंदु पर स्थित है। भारत का सबसे ऊंचा दर्रा कौन सा है? काराकोरम दर्रा, जोजिला दर्रा, पीरपंजाल दर्रा, बनिहाल दर्रा। तो भारत का सबसे ऊंचा दर्रा जो है ऑप्शन ए हो जाएगा काराकोरम दर्रा। इसकी ऊंचाई 5540 मीटर है। यह दर्रा जम्मू कश्मीर राज्य के लद्दाख क्षेत्र में काराकोरम पहाड़ियों के मध्य स्थित है। इस दर्रे से होकर यारकंद एवं तारिम बेसिन का मार्ग गुजरता है। कितने युग्म सही है यहाँ देखना है। पहला है पीर पंजाल दर्रा जम्मू को श्रीनगर से जोड़ता है। बनिहाल दर्रा हिमाचल प्रदेश को तिब्बत से जोड़ता है। सिपकिला दर्रा जम्मू को श्रीनगर से जोड़ता है। रोहतांग दर्रा मनाली को लेह से जोड़ता है। तो कितने युग्म सही है? पीर पंजाल दर्रा जम्मू को श्रीनगर से जोड़ता है, तो यहाँ पे चारों युग्म सही है। फिर से देख सकते हैं, पीर पंजाल दर्रा जम्मू को श्रीनगर से, बनिहाल दर्रा हिमाचल प्रदेश को तिब्बत से, सिपकिला दर्रा जम्मू को श्रीनगर से, रोहतांग दर्रा मनाली को लेह से। इसीलिए ऑप्शन डी चारों युग्म सही है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ता है?
बारालच्चा, माना दर्रा, नीति दर्रा। तो आंसर होगा 2 और 3। ठीक है, माना दर्रा और नीति दर्रा जो है उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ता है। ठीक है, आइए यहाँ पे देखते हैं। बारालाचा मनाली को लेह से जोड़ता है, माना दर्रा उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ता है, नीति दर्रा उत्तराखंड को तिब्बत से जोड़ता है। कर यहाँ पे एक टर्म है, ये तीनों दर्रा जो है 6 महीने नवंबर से मई तक बर्फ से ढका रहता है। तो ध्यान देना है कि क्वेश्चन ऐसा भी बन सकता है, निम्नलिखित में कौन सा ऐसा दर्रा है जो 6 महीने, ठीक है, बर्फ से ढका रहता है। बारालच्चा, माना दर्रा और नीति दर्रा। ठीक है, भारत और चीन की सीमा से होने वाले 3 व्यापारिक मार्गों में से एक कौन सा दर्रा है? भारत और चीन की सीमा से होने वाले 3 व्यापारिक मार्गों में से एक कौन सा दर्रा है? तो आंसर ऑप्शन डी होगा नाथुला दर्रा। ठीक है, नाथुला दर्रा। अब नाथुला दर्रा के बारे में पढ़ते हैं। भारत चीन युद्ध 1962 में सामरिक महत्व के कारण चर्चित यह दर्रा सिक्किम राज्य की डोगक्या श्रेणी में स्थित है। समुद्र तल से लगभग 4310 मीटर की ऊंचाई पर स्थित यह दर्रा प्राचीन रेशम मार्ग की एक शाखा है। भारत और चीन की सीमा से होने वाले 3 व्यापारिक मार्गों में से एक नाथुला दर्रा भी है। अब है जलेपला दर्रा, यह सिक्किम में स्थित है, जो दार्जिलिंग व चुम्बी घाटी से होकर तिब्बत जाने का मार्ग है। समुद्र तल से लगभग 4538 मीटर ऊंचाई पर स्थित यह दर्रा सिक्किम को ल्हासा से जोड़ता है। यह चुम्बी घाटी से होकर गुजरता है। आगे देखते हैं। बोमडिल्ला दर्रा, यह अरुणाचल प्रदेश के उत्तर पश्चिम भाग में स्थित है। इससे तवांग घाटी से होकर तिब्बत जाने का मार्ग गुजरता है। यह अरुणाचल प्रदेश को तिब्बत की राजधानी ल्हासा से जोड़ता है। यांग गैप दर्रा के बारे में देख सकते हैं। यह अरुणाचल प्रदेश के उत्तर पूर्व में स्थित है। इसी दर्रे के पास से ब्रह्मपुत्र नदी भारत में प्रवेश करती है। यहाँ से चीन के लिए भी मार्ग जाता है। फिर है दिप्फू दर्रा, यह अरुणाचल प्रदेश के पूर्व में म्यांमार सीमा पर स्थित है। ठीक है, यह अरुणाचल प्रदेश के पूर्व में म्यांमार सीमा पर स्थित है। यह भारत और म्यांमार के बीच का एक परंपरागत दर्रा है जो व्यापार एवं परिवहन के लिए पूरे वर्ष खुला रहता है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है? पांग साउ दर्रा अरुणाचल प्रदेश को मांडले से जोड़ता है। दर्रा से रिलेटेड बहुत सारा क्वेश्चन रहता है, सारे दर्रा को बार बार रिपीट करना होगा तब याद होगा। आगे देखते हैं तुज्जू दर्रा इम्फाल से लामपू व म्यांमार जाने का मार्ग है। थालघाट दिल्ली मुंबई के सड़क व रेल मार्ग। भोरघाट पुणे बेलगांव के सड़क व रेल मार्ग। पालघाट कालीकट त्रिचूर से कोयम्बटूर ईरोड के सड़क व रेल मार्ग। तो आंसर होगा ऑप्शन डी। ठीक है, 1 2 3 4 और 5।
पांगसाओ दर्रा समुद्र तल से ये 1136 ठीक है मीटर होना चाहिए, ठीक है, यहाँ पर छूट गया है, भी अधिक ऊंचाई पर स्थित यह दर्रा अरुणाचल प्रदेश को मांडले से जोड़ता है। ठीक है, यहाँ पे मीटर छूट गया है। तुज्जू दर्रा यह मणिपुर राज्य के दक्षिण पूर्व में स्थित है। इस दर्रे से, यहाँ पे दर्रे गलत लिखा गया, ठीक है ना, यहाँ पे दर्रे से इम्फाल से लामपू व म्यांमार जाने का मार्ग गुजरता है। फिर है थाल घाट, 583 मीटर ऊंचा यह दर्रा महाराष्ट्र में पश्चिमी घाट की श्रेणियों में स्थित है। यहाँ से दिल्ली मुंबई के प्रमुख सड़क व रेल मार्ग गुजरते हैं। भोर घाट, तो चलिए भोर घाट के बारे में देखते हैं। यह महाराष्ट्र राज्य के पश्चिमी घाट श्रेणी में स्थित है। पुणे बेलगांव रेल मार्ग व सड़क मार्ग इसी दर्रे से गुजरते हैं। अब है पालघाट, यह केरल के मध्य पूर्व में नीलगिरी एवं अन्नामलाई पहाड़ी के मध्य स्थित है, जिसकी ऊंचाई 305 मीटर है। कालीकट त्रिचुल से कोयम्बटूर इरोड के रेल व सड़क मार्ग इसी दर्रे से गुजरते हैं। आगे देखते हैं, कौन सा दर्रा लद्दाख को तिब्बत से जोड़ता है? चांगला, लिपुलेख, यांग्याप दर्रा, दिफू दर्रा। तो कौन सा दर्रा लद्दाख को तिब्बत से जोड़ता है? तो ये आंसर होगा ऑप्शन ए चांगला दर्रा। चांगला समुद्र तल से 5360 मीटर से भी अधिक ऊंचाई पर स्थित महान हिमालय का यह दर्रा लद्दाख को तिब्बत से जोड़ता है। फिर है लिपुलेख दर्रा। यह दर्रा भारत चीन सीमा पर उत्तराखंड राज्य के पिथौरागढ़ जिले में स्थित है। यह भारत व चीन के बीच पहला सीमा व्यापार पॉइंट है। इस दर्रे, यहाँ पे गलती है ना, कोई बात नहीं। इस दर्रे का उपयोग कैलाश मानसरोवर यात्रा के लिए किया जाता है। यह भारत और चीन के मध्य होने वाले व्यापार में काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। आगे देखते हैं, उत्तर का विशाल मैदान के बारे में निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है? तो पहला देख सकते हैं, समृद्ध मृदा आवरण, पानी की पर्याप्त उपलब्धता एवं अनुकूल जलवायु के कारण कृषि की दृष्टि से यह भारत का अत्यधिक उपजाऊ क्षेत्र है। पश्चिमी मैदान का ढाल उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम और पूर्वी मैदान का ढाल पश्चिम से दक्षिण पूर्व की ओर है। तो जहाँ तक ये है ऑप्शन सी सही होना चाहिए। ठीक है, दोनों कथन सही है।
आगे देखते हैं, कौन सी नदी अरावली पर्वत के पश्चिम में बहती है? कौन सी नदी अरावली पर्वत के पश्चिम में बहती है? तो यहाँ पे ब्यास और रावी हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन किस में जा रहा है? ये डी में दिख रहा है। ठीक है, ब्यास और रावी जो है अरावली पर्वत के पश्चिम में बहती है। तो ऑप्शन डी यहाँ पे आंसर हो जाएगा। यहाँ देख सकते हैं कि समतल भूभाग के मध्य अरावली पर्वत के आ जाने के कारण सिंधु और इसकी सहायक नदियाँ झेलम, चिनाब और रावी, ब्यास और सतलज इस अपशिष्ट पर्वत के पश्चिम में तथा गंगा और उसकी सहायक नदियाँ यमुना, गंडक, घाघरा, गोमती, सरयू, कोसी, महानंदा, सोन आदि जो है पूरब में बहती है। आगे देखते हैं, उत्तर के विशाल मैदान के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? उत्तर के विशाल विशाल मैदान के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पहला है, दक्षिण के क्षेत्रों से आने वाली नदियां निक्षेपण कार्य करती है। नदी के निचले भागों में ढाल कम होने के कारण नदी की गति कम हो जाती है, जिसके परिणाम स्वरूप नदी द्वीपों का निर्माण होता है। तो आंसर होगा ऑप्शन सी 1 और 2। ठीक है, 1 और 2 हो जाएगा। उत्तर के क्षेत्रों से आने वाली नदियां निक्षेपण कार्य करती है। दूसरा है, नदी के निचले भागों में ढाल कम होने के कारण नदी की गति कम हो जाती है, जिसके परिणाम स्वरूप नदी द्वीपों का निर्माण होता है। तो इस प्रकार से हमने आज 10 क्वेश्चन देख लिया। ठीक है, तो मिलते हैं अगले दिन अगले सब्जेक्ट के साथ। ठीक है।